नमस्कार, आपका स्वागत है इस एपिसोड में, जहां हम हर हफ्ते की सबसे बड़ी और अहम खबरों को लेकर आते हैं। ताज़ा सुर्खियों से लेकर गहराई से विश्लेषण तक हम आपको दिखाएंगे वो खबरें जो आपके लिए सबसे ज़्यादा मायने रखती हैं। बने रहिए हमारे साथ और जानिए वो घटनाएं जो आपके समय को परिभाषित कर रही हैं। यह है BCCNEWSIND और मैं हूँ Shweta राज। तो चलिए शुरू करते हैं इस एपिसोड को। पहली खबर है बलूचिस्तान से। बीते सोमवार को बलूचिस्तान में बीएलए ने एक और खौफनाक आतंकी हमला किया, जिसमें 23 निर्दोष लोगों की जान चली गई। इस हमले के दौरान आतंकियों और पाकिस्तानी सेना के बीच मुठभेड़ हुई, जिसमें 14 पाकिस्तानी सैनिक और 21 आतंकियों की मौत हो गई। इससे ठीक एक दिन पहले बीएलए ने पाकिस्तान के 102 सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया था। बलूच लिबरेशन आर्मी, जिसे पाकिस्तान और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ने आतंकी संगठन घोषित किया है, 2000 के दशक में इसकी शुरुआत हुई थी। यह संगठन बलूचिस्तान की आज़ादी के लिए लड़ रहा है और पाकिस्तानी से अलग एक स्वतंत्र बलूचिस्तान की स्थापना का लक्ष्य रखता है। इस संगठन की अगुवाई बरीश जेब कर रहा है, जिसने पूरे पाकिस्तान में आतंकी गतिविधियों को संगठित किया है। बलूचिस्तान के संसाधनों का शोषण और उनके साथ हो रहे भेदभाव के कारण यह संगठन विशेष रूप से पंजाबियों को निशाना बना रहा है। सोमवार को हुए हमले में मारे गए सभी लोग पंजाबी थे, जिन्हें बीएलए ने चुन चुन कर मारा, आरोप लगाते हुए कि वे बलूचिस्तान के संसाधनों का दोहन कर रहे हैं। अगली खबर है पश्चिम बंगाल से। बंगाल में डॉक्टर के साथ हुए दुष्कर्म मामले को लेकर भाजपा द्वारा बुलाए गए बंगाल बंद के दौरान हिंसा की खबरें सामने आई हैं। उत्तर 24 परगना जिले के भटपारा में भाजपा के दो कार्यकर्ताओं को गोली मारी गई। पुलिस ने बताया कि यह घटना एंग्लो इंडियन जूट मिल के बाहर हुई, जहां दोनों लोगों को कुछ लोगों ने पीटा और फिर उन्हें इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया। भाजपा नेता सुवेंदु अधिकारी ने इस घटना का वीडियो शेयर करते हुए पश्चिम बंगाल पुलिस से जवाब मांगा है। बांग्ला बंद के दौरान भाजपा कार्यकर्ताओं की कई जगह पुलिस से झड़प हुई। भाजपा के पूर्व सांसद अर्जुन सिंह ने आरोप लगाया कि तृणमूल कांग्रेस से जुड़े बदमाशों ने गोली चलाई, लेकिन सत्तारूढ़ पार्टी ने इस आरोप का खारिज किया है। सुवेंदु अधिकारी ने बंद के दौरान भाजपा कार्यकर्ताओं पर हुई फायरिंग का वीडियो शेयर करते हुए ममता बनर्जी और टीएमसी पर निशाना साधा। उन्होंने आरोप लगाया कि टीएमसी के गुंडों ने भाजपा नेता प्रियांशु पांडे के वाहन पर गोली चलाई, जिससे वाहन के चालक को गोली लगी। इस बंद का आह्वान भाजपा ने कोलकाता के आरजी कर अस्पताल में डॉक्टर के साथ हुए दुष्कर्म और हत्या की घटना के विरोध में किया था। भाजपा का दावा है कि इस बंद को जनता का भरपूर समर्थन मिला है। दूसरी ओर ममता बनर्जी ने बलात्कारियों के लिए मृत्यु दंड सुनिश्चित करने के लिए विधेयक लाने का ऐलान किया है, जिसे विधानसभा में अगले सप्ताह पेश किया जाएगा।
अगली खबर है मध्य प्रदेश से। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर्व के अवसर पर एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा, अगर भारत में रहना है तो राम और कृष्ण की जय कहना होगा। उन्होंने कहा कि रहीम और रस खान जैसे लोग यहाँ की मिट्टी से जुड़े रहे, इसलिए हम सदियों से उनका स्मरण करते हैं। लेकिन जो लोग यहाँ का खाते हैं और किसी और का गुणगान करते हैं, उन्हें सावधान हो जाना चाहिए। यह अब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा, मैंने जुगल किशोर को साक्षी मानकर शपथ ली थी कि मैं जब भी आगे बढ़ूंगा, भगवान राम और कृष्ण की जय जयकार करते हुए ही आगे बढ़ूंगा। कानून तोड़ने वालों को बख्शा नहीं जाएगा। अब रूस की बात कर लेते हैं। रूस में एक एम आई एटी हेलीकॉप्टर रहस्यमयी तरीके से लापता हो गया है, जिसमें 22 लोग सवार थे। यह हेलीकॉप्टर रूस के पूर्वी इलाके में शनिवार को गायब हुआ। रूसी न्यूज़ एजेंसी के अनुसार हेलीकॉप्टर ने कमचटका इलाके में विस्काजी ज्वालामुखी के पास से निकोवेल्का के लिए उड़ान भरी थी, लेकिन वह अपने गंतव्य पर नहीं पहुंचा। हेलीकॉप्टर के क्रैश होने की आशंका जताई जा रही है। बचावकर्मी हेलीकॉप्टर की तलाश में जुटे हैं, लेकिन अभी तक कोई सुराग नहीं मिला है। मामले की जांच के लिए एक समिति गठित की गई है, जो हवाई परिवहन और यातायात सुरक्षा नियमों के उल्लंघन की जांच कर रही है। रिपोर्ट के मुताबिक हेलीकॉप्टर के लापता होने के समय इलाके में बूंदाबांदी और कोहरा था, जिससे इसके क्रैश होने की संभावनाएं और बढ़ रही हैं। यह थी हफ्ते भर की प्रमुख खबरें। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी प्रस्तुति पसंद आई होगी। आज की अपडेट को लेकर अगर आपके पास कोई सवाल या कोई प्रतिक्रिया हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हमें आपकी राय का इंतज़ार रहेगा। तब तक के लिए धन्यवाद।